Hello everyone, welcome back to my channel and welcome back to another skin care video. अब हर वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे एक चीज़ बहुत कॉमनली मिलती है कि दी आपके स्किन इतना ज़्यादा ग्लो कैसे करती है या आपके स्किन इतने अच्छे कैसे है, आ, कितना अच्छा है वो तो मैं नहीं बोल सकती। सबकी स्किन में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होते हैं, वैसा कुछ प्रॉब्लम्स हैं, पर फ्रैंकली स्पीकिंग अभी मेरा जो स्किन का कंडीशन है वो काफ़ी हेल्दी है एज़ कंपेयर टू बिफोर। जैसा मेरे को बहुत ज़्यादा पिंपल्स होती थी, मेरे फेस में बहुत ज़्यादा ओपन पोर्स थे, अभी भी थोड़ा बहुत विजिबल पोर्स है इस एरिया में, पर काफ़ी हद तक कम हुई है। और अभी जो स्किन का कंडीशन है उसके साथ मैं बहुत खुश हूँ कि आ, मुझे कुछ भी लगाने से पहले सोचना नहीं पड़ता है कि पिंपल निकल जाएगी या मेकअप बहुत देर तक अगर अप्लाई करके रखे हैं उसके लिए मुझे ये टेंशन नहीं होती कि शायद कल मुझे पिंपल आ जाएगी, जो कि पहले मुझे बहुत ज़्यादा होता था और एक्चुअली में पिंपल होती भी थी बहुत ज़्यादा। और ये जो स्किन कंडीशन की बात कर रही हूँ जिसमें मुझे ना कुछ भी लगाने से पिंपल निकल जाता था, रैशेज रिएक्शन निकल जाती थी, वो मैं आज से पाँच साल पहले की बात कर रही हूँ। और मैंने क्या-क्या चीज़ों को फॉलो किया इन पाँच साल में और क्या सारी चीज़ है जो मेरे स्किन को इम्प्रूव करने में हेल्प किया, वो ही मैं आज इस वीडियो में शेयर करूँगी। एक्चुअली मुझे लगता है एक हेल्दी रूटीन फॉलो करना दिन में एक बार इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और आपको समझना पड़ेगा कि जो skincare है वो आ, कैसे यूज़ किए जाते हैं। अभी इतना सारा इंग्रेडिएंट्स है, इतना सारा एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है skincare में। पहले जैसे आई रिमेंबर जो भी एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होता था वो सब कुछ सीरम में ही होती थी, पर आजकल मॉइस्चराइज़र में भी एक्टिव्स है, टोनर में भी एक्टिव्स है, सनस्क्रीन में भी एक्टिव्स है, even in my foundation there is hyaluronic acid. तो ये सारे जो चीज़ है आपको कैसे करना चाहिए। Sometimes you might get really puzzled कि इतना सारा चीज़ है, मेरे स्किन में क्या चीज़ की ज़रूरत है और uh, करूँ तो क्या करूँ, कैसे करूँ, शुरू कैसे करूँ। तो ये सारे जो चीज़ है मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत डिस्कस करूँगी, बहुत इलेबोरेट करके नहीं, ताकि आप इजीली समझ जाओ। और मेरा जो एक रूटीन है वो भी मैं यहाँ पे शेयर करूँगी जो मैं अभी कुछ सालों से फॉलो कर रही हूँ। Of course now skin care is all about like five और सिक्स स्टेप्स, जो कुछ लोगों को सुनकर ऐसे लगेगा कि what, like six steps of skin care you need to follow every day, how insane is this. पर एक्चुअली में यही स्टेप्स है जो मैं हर रोज़ फॉलो करती हूँ और जो मुझे हेल्प किया है मेरे स्किन को इम्प्रूव करने के लिए। तो यस, बहुत ज़्यादा बोल दिया, अभी मैं वीडियो में एंटर करूँगी। सबसे पहले आपको फेस वॉश करना है ऑफकोर्स। तो दिन में आप बहुत ज़्यादा बार फेस वॉश मत करो। मेरी स्किन काफ़ी ऑयली है, तो मैं पहले सोचती थी कि मेरी स्किन ऑयली है तो मुझे बहुत बार दिन में फेस वॉश करना है। So I use to wash my face like three और four times in a day, which is very wrong. आप दिन में एक बार या मैक्सिमम दो बार फेस वॉश कर सकते हो, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। फेस वॉश के लिए मैं ये यूज़ करती हूँ, this is Episoft cleansing lotion, और ये मुझे मेरे डर्मेटोलॉजिस्ट ने प्रिस्क्राइब किए थे आज से पाँच साल पहले। तो आपको मैं ये तो रेकमेंड नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये डॉक्टर दिए थे मुझे। आप कोई भी जेंटल फेस वॉश यूज़ कीजिए, भले आपके स्किन में कितना भी प्रॉब्लम हो। मैं कोई भी ऐसे हार्श केमिकल के साथ जो फेस वॉशेस आती है वो रेकमेंड नहीं करती। जो भी जेंटल फेस वॉशेस है जिसमें थोड़ा सा फोम होती है वो ही यूज़ कीजिए। अगर बहुत ज़्यादा फोम क्रिएट करता है ना वो सारी जो फेस वॉश है वो ड्राइंग होती है आपके स्किन के लिए। अगर आपकी स्किन ऑयली है शायद आप सोचोगे कि वो जो फेस वॉश जिसमें बहुत ज़्यादा फोम होती है वो आपके स्किन के लिए बेटर है, ऑयल को निकाल देता है। एक्चुअली ऑयली स्किन होना it's not bad because oily skin एक ऐसा स्किन टाइप है इसमें थोड़ा सा मेंटेनेंस की ज़रूरत है, पर एक्चुअली में it's the best skin type you someone could ever have, क्योंकि इसमें ना आपको जल्दी में फाइन लाइंस रिंकल्स नहीं आएगी। जो ऑयली स्किन है ना उसमें एक नेचुरल ग्लो अपने आप आती है, जो कि अच्छी बात है बहुत ही। ये ग्लो के लिए लोग कितना कुछ करते हैं। अगर आपके पास वो नेचुरली है आप फेस वॉश यूज़ करके उसको ख़राब मत कीजिए, कोई भी जेंटल फेस वॉश यूज़ कीजिए। एंड नेक्स्ट इज टोनर। तो फेस वॉश के बाद मैं हमेशा रेकमेंड करूँगी आपको कि आप एक टोनर यूज़ कीजिए। बहुत लोग इसको स्किप करते हैं, पर आपके अगर स्किन में लार्ज पोर्स है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा कि आप एक स्टेप्स फॉलो करो, मतलब पहले face wash, then toner, serum, then moisturiser and then sunscreen अगर दिन में आप बाहर निकल रहे हैं, नहीं तो बस वहीं पे ख़त्म कर सकते हैं आप। तो ये टोनर जो है ये प्लम के rose water toner with hyaluronic acid है, फ्रेग्रेंस फ्री है ये। मैं कभी-कभी प्लम के जो नाइसिनामाइड टोनर है वो भी यूज़ करती हूँ। तो in my skin care I use a lot of hyaluronic acid and niacinamide, क्योंकि ये दोनों इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो कि कोई भी स्किन टाइप पर जाता है। हाइलुरोनिक एसिड जो है वो आपके स्किन को हाइड्रेट करने में हेल्प करता है, नाइसिनामाइड जो है वो ऑयली स्किन के लिए बहुत अच्छा है, पोर्स के अपीयरेंस को कम करता है और अगर आपको थोड़ा बहुत पिगमेंटेशन है उसमें काम करती है। तो yes, you will see a lot of niacinamide and hyaluronic acid in my skin care. अगर आप नए हो और आपको नहीं पता कि कौन सा इंग्रेडिएंट्स यूज़ करनी चाहिए अपने skincare में, you can go for hyaluronic acid और niacinamide. Even if you don't have any skin concern, you just want to maintain your skin, skin को बस हेल्दी रखना है, तो आप नाइसिनामाइड और हाइलुरोनिक एसिड यूज़ कर सकते हो। Now I am applying the toner. तो इसके बाद आपको थोड़ा देर वेट करना है of course, and then I will move on to the next step. Next I will move on to snail essence. This is by COSRX और ये मैं कंटिन्यूअसली यूज़ कर रही हूँ करीब तीन साल से। uh, ये आप स्किप कर सकते हो इफ़ यू वांट। इसका रिज़ल्ट आपको दो चार दिन लगाने से समझ नहीं आएगी। मैं बहुत एक जब खरीदी तो ये ख़त्म होने में कुछ तीन चार महीना लगता है। सो तीन चार महीने के बाद आई रियलाइज़ कि ये मेरे स्किन को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया है एंड इसका जो टेक्सचर है ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं आपको अप्लाई करके भी दिखाऊंगी। ये भी मेरा ख़त्म होने ही वाला है, पर I already have got a backup. आप देखे होंगे मैं खरीदी थी। This has a very slimy texture, just like snail, जैसा आपको स्नेल के नाम से ही पता चल रहा होगा। And this is just like this and it glides on like a dream, you know, ऐसे ही। और बस इसको ऐसे अप्लाई करना है and then drag the same on to your neck as well और थोड़ी देर वेट करना है। अब इसके बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है ऑफ कोर्स, पर हाँ, अगर आपको मतलब यू कैन अफोर्ड इट तो आप इसके लिए जा सकते हो। और अगर आप ये यूज़ कर रहे हो ना, in that case you can skip the toner, even though I don't like to skip a toner, but still अगर आप चाहते हो तो आप टोनर स्किप करके ये यूज़ कर सकते हो, बिकॉज ये टोनर का जो काम है ना वो भी करती है। At the end of the day I use a toner for my pores and to kind of make sure the other ingredients जो मैं बाद में लगा रही हूँ वो अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। uh, सोचो कि फेस वॉश करने के बाद अगर आप डायरेक्टली कोई सीरम लगा रहे हो जो थोड़ा थिक है, वो स्किन में उतना अच्छा अब्जॉर्ब नहीं होगा। इंस्टेड अगर आप पहले एक वाटरी uh, मतलब बहुत ही पतला सा टोनर लगाया फिर जाके आप सीरम लगाए तो serum will get absorbed into the deeper layer of your skin. उससे क्या होगी कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स आपके सीरम में हैं वो और बेहतर काम करेगा, जल्दी रिजल्ट दिखाएगा। And then I will move on to serum. Now serum के लिए मैं मोस्टली यूज़ करती हूँ नाइसिनामाइड। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। I use the Plum niacinamide serum ten percent. Now you will see a lot of product from Plum and I know you will ask me in the comment section कि क्या ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो है। So yes, it's not a sponsored video और ये सारे प्रोडक्ट जो है ये मैं खुद अपने पैसों से परचेज किया है। So yes, this is the ten percent niacinamide serum. आप नाइसिनामाइड सीरम अगर पहली बार के लिए यूज़ कर रहे हैं तो मैं आपको बोलूँगी go for the five percent niacinamide, because ten percent niacinamide could be a little more for your skin if you are new to skin care और बस अभी अभी करना स्टार्ट किए हैं तो आपको कोई भी ब्रांड का मिल जाएगा। Plum also makes five percent niacinamide और भी बहुत सारे ब्रांड है जैसे डर्माको, मिनिमलिस्ट, कंस्ट्रक्ट, ऐसे और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो अफोर्डेबल रेंज में सीरम्स, नाइसिनामाइड सीरम्स और बाकी सारे skincare बनाते हैं। तो yes, you can go for either of them. And जो भी चीज़ आप अप्लाई करो उसके बाद अच्छे से उसको अपने स्किन पर ऐसे मसाज करना, मेक श्योर कि वो अपने स्किन पर अच्छे से अब्जॉर्ब हुई है। और हर एक स्टेप के बीच में आप दो से तीन मिनट का गैप दो and then apply the next product. And next I will move on to moisturiser. अब मॉइस्चराइजर के लिए मैं मोस्टली प्रेफर करती हूँ this snail moisturiser by COSRX. पर हाँ, मेरे पास और भी काफ़ी अफोर्डेबल ऑप्शन है because COSRX is little expensive. This one from Dot and Key, it's a good moisturiser, ceramide plus hyaluronic acid skin barrier repair face cream. नहीं तो आप ये वाला मॉइस्चराइजर भी ले सकते हो, ये सिटाफिल का मॉइस्चराइजर है, this is their brightening night comfort cream. पर समहाउ मैं ये जो स्नेल प्रोडक्ट है, कोई भी स्नेल प्रोडक्ट के टेक्सचर जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ और मेरे स्किन को भी बहुत ज़्यादा सूट करती है। So I come back to this one. But then आप कोई भी अफोर्डेबल मॉइस्चराइजर जिसमें फ्रेग्रेंस नहीं है और ऐसे सेरामाइड जैसा ये वाला, ये सारे आप यूज़ कर सकते हो। मैं जो भी प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ उसको आईज़ के नीचे भी अप्लाई करती हूँ, एक्सेप्ट कोई ऐसा प्रोडक्ट हो जिसमें मेंशन किया हुआ है कि do not apply close to your eyes, जैसे कि आपका जैसे कि आपका एक्सफोलिएटिंग सीरम हो गई।
बाकी सारे जो भी niacinamide, hyaluronic acid, serums, moisturiser, toner, everything I apply under the eye as well and I completely stop using under eye cream now. Last मैं ऑर्डिनरी का वो कैफिन सोल्यूशन खरीदी थी फॉर द अंडर आई, पर आई रियलाइज़ कि कोई भी जो प्रोडक्ट मैं यूज़ करती हूँ मेरे फेस के लिए उसको अगर मैं अंडर आई में यूज़ करूँ तो उससे ही काफ़ी रिजल्ट मिल जाती है, अलग से कोई आई क्रीम यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है। मैं बहुत सालों से आई क्रीम यूज़ करती थी सोच कर कि इट वर्क्स, बट देन एक बार बीच में लॉकडाउन के टाइम पर जब आई क्रीम मेरी ख़त्म हो गई थी, दैट टाइम कोई भी प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हो रहा था ड्यू टू कोविड, तो उस समय मैं तीन चार महीने के लिए अंडर आई में कुछ भी अप्लाई नहीं किया एंड देन आई रियलाइज़ कि मुझे कुछ फ़र्क ही नहीं दिखा कि अंडर आई क्रीम यूज़ नहीं करने की वजह से मुझे डार्क सर्कल हो गई है या कुछ ऐसा। तो इसलिए मैंने सोचा कि नहीं, I will not invest my time and money into under eye creams. पर अगर आपके पास ऐसा कोई अंडर आई क्रीम है जो बहुत अच्छा काम करता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वैसे भी डार्क सर्कल के लिए मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कभी भी नहीं हुई। जब मैं बैक टू बैक ऐसे नाइट फ्लाइट्स करती हूँ रात को अच्छे से नहीं सोती तब कभी कभी थोड़ा सा डार्क सर्कल हो जाती है, पर हाँ वो अच्छे से सोने के बाद अपने आप ठीक हो जाती है। So yes, that's all about the under eye cream. अब ये जो skincare मैंने अभी दिखाया ये आप दिन में भी फॉलो कर सकते हो, ये आप रात को भी फॉलो कर सकते हो, ये कोई पर्टिकुलर टाइम के लिए नहीं है। मैं जब भी skincare करती हूँ यही सारे स्टेप्स को फॉलो करती हूँ। पर अगर आप दिन में ये skincare फॉलो कर रहे हो और अगर आपको धूप में निकलना है, काम के लिए जाना है या आपके कमरे में बहुत ज़्यादा धूप आती है तो आप दिन में सनस्क्रीन लगाइए। ये रिकमेंडेड है, कभी-कभी मैं भी नहीं लगाती हूँ टू बी ऑनेस्ट, पर हाँ मेरे कमरे में धूप आती है एक जगह पर, सोचो अगर मैं सुबह फ्लाइट करके आई और दिन भर मैं सोऊंगी मुझे पता है, तब मैं सनस्क्रीन स्किप करती हूँ। पर हाँ अगर मुझे पता है कि मैं धूप में निकलूँगी, मैं कुछ काम करूँगी या ऐसे skincare वीडियोज़ जैसे मैं अभी बना रही हूँ ना, कभी-कभी मैं विंडोज़ के सामने बैठ के बनाती हूँ तो उस समय ऑफकोर्स मैं सनस्क्रीन भी यूज़ करती हूँ। सनस्क्रीन जो है उसके लिए मैं दो प्रोडक्ट दिखाऊंगी आपको। ये है डॉक्टर सेट का ceramide plus vitamin C sunscreen, ये S P F fifty P A plus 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 है। ये बहुत अच्छा है, मेरे स्किन में ये बहुत अच्छा सूट करता है, इसमें कोई भी आपको वाइट कास्ट नहीं मिलेगा। पर हाँ दूसरा जो है ये है लाशील का सनस्क्रीन, ये S P F forty P A plus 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 है। इसमें मुझे बस लगता है ये ऑयल फ्री लिखा हुआ है, तो यस ये भी अच्छा है। मुझे बस लगता है इसको ब्लेंड करना थोड़ा सा मुश्किल है। जब पहले आप ब्लेंड करोगे ना तब थोड़ा सा ऐसा वाइट वाइट दिखेगा, थोड़ी देर के बाद वो अब्जॉर्ब हो जाती है, पर it's also really good sunscreen. मैं दोनों ही यूज़ करती हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो कि काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई है दोनों ही। और इसके अलावा मैं लाशील का और दूसरा वेरिएंट ट्राई किया है सनस्क्रीन। लाशील एक्चुअली बहुत अच्छा सनस्क्रीन बनाता है और डॉक्टर सेट का मैं पहली बार खरीदी and I was really surprised with the result because ये काफ़ी अच्छी है। तो आप ये दोनों में से कोई भी ले सकते हो। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो ऑफकोर्स ये वाला ले सकते हो, ये ऑयल फ्री है, पर ऑयली स्किन के लिए ये भी काफ़ी अच्छा है। और ये आप ड्राई स्किन के लिए भी, मतलब अगर एक्सेसिवली ड्राई नहीं है तो नॉर्मल स्किन के लिए आप ये अप्लाई कर सकते हो। और मुझे बस लगता है कि अगर आपका स्किन ड्राई है सो सनस्क्रीन और ये सारे प्रोडक्ट आप सेम यूज़ कर सकते हो। जस्ट मेक श्योर कि आप एक अच्छा हाइड्रेटिंग थिक मॉइस्चराइजर यूज़ करो and you can introduce hyaluronic acid products in your skin care that provides a lot of hydration. उसके वजह से आपकी स्किन जो डिहाइड्रेटेड और ड्राई फील होता है वो कम हो जाएगी। So the last step in my skin care is this Indulgio squalane skin hydrator. इसका जो टेक्सचर है थोड़ा ऑयली है, पर स्किन में लगाने के बाद ये ऑयली नहीं रहता है, ये अब्जॉर्ब हो जाती है स्किन पर। एंड ये मैं बस रात को अप्लाई करती हूँ, ये आप दिन में अप्लाई नहीं कर सकते। दिन में I don't know, अगर विंटर में शायद अप्लाई कर सकते हो, ऊपर से सनस्क्रीन लगा सकते हो, पर एक्चुअली मैं इसको रात को ही अप्लाई करना प्रेफर करती हूँ। पर ये जो स्टेप है आप इसको स्किप कर सकते हो बिल्कुल। पर हाँ, अगर आपकी स्किन ड्राई है ना तो आप इसको अपने skincare में इंट्रोड्यूस करो और जो रिजल्ट है वो आपको एक ही बार अप्लाई करने के बाद पता चल जाएगी। सोचो आज रात को आप अप्लाई की और सुबह उठकर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड हो जाएगा, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है skin hydrator, it provides a lot of hydration. तो आप इसको नाइट टाइम skincare में as a last step use कर सकते हो, बहुत ही बेनिफिशियल होगा। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है पर ऑल्सो ये साल में एक बार खरीदने से ही चलेगा। इसका जो डेट है ये दो साल आई थिंक, यस हाँ ये दो साल का एक्सपायरी डेट है और मेरा एक ख़त्म हुआ है और एग्जैक्टली दो साल चला, क्योंकि बस तीन ड्रॉप्स चाहिए होगा, एक फोरहेड में, एक दो चीक्स में, that's it. And yes, that's all about my skin care. मैं पहले भी skincare वीडियो बनाई थी पर वो काफ़ी पुरानी हो गई, ज़्यादा कुछ अपडेट तो नहीं है, पर मैंने फिर से एक नया वीडियो बना दिया क्योंकि आप लोगों में से कुछ लोग मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कमेंट सेक्शन में कि फिर से एक बार आपका skincare बताओ। तो yes, this is my skin care, this is the standard routine I follow every day. और हाँ, दिन में एक ही बार करने का टाइम मिलता है मुझे, पर अगर आपके पास टाइम है तो आप दो बार कर सकते हो डेफिनेटली। बाकी मैं बोलूँगी कि टोनर बहुत लोग यूज़ नहीं करते हैं, पर एक बार आप एक बॉटल खरीद के उसको यूज़ करके देखो कि आपको कैसा रिजल्ट मिल रही है। और कमेंट सेक्शन में ऑफकोर्स आप मुझे सारा आपका जो एक्सपीरियंस है और अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ फॉलो किए वो कैसा काम किया आपके लिए वो सब बताना। और लास्टली मैं बोलूँगी skincare वीडियो मैं जब भी बनाती हूँ कोई लोग मुझे ऐसे क्रिटिसाइज़ करके चले जाते हैं कमेंट सेक्शन में बोल के कि हाँ दो दो टोनर लगाती हो और seven steps of skin care, what is this. तो वही मैं बोलूँगी कि I mean for me my skin matters. ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो skincare में इंटरेस्टेड हैं, अपने स्किन में कुछ प्रॉब्लम्स है जिसको रेक्टिफाई करके वो एक हेल्दी स्किन पाना चाहते हैं, मैं उन्हीं के लिए ये वीडियोस बनाती हूँ। तो यस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप एक लाइक ज़रूर कर देना और मैं आपके साथ मिलूंगी फिर से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। बाय।